जोहार।
भारत का संविधान है हम सभी नागरिकों का अधिकार एक समान है। आदिवासी दलित महिलाओं के लिए, शोषित ग्रामीण बेसहारों के लिए झालसा का योगदान है। आओ करें इंसाफ और अपने हक की बात, kanoonkibaat, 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 kanoonkibaat.
जोहार, नमस्कार।
नमस्कार।
kanoonkibaat में हम वो सारे मुद्दे जिसमें सिर्फ आप सतर्क रहने से किसी दुर्घटना के शिकार नहीं हो, वो भी बताते हैं। यह भी बताते हैं कि कानून कहाँ कैसे आपको मदद करता है, और अगर आपको लगता है कि अब हमारे पास न्याय पाने का दरवाज़ा बंद हो गया है, लेकिन उसके बाद भी हम आपके लिए दरवाज़ा खोलते हैं। सिर्फ पैसे की कमी के कारण, सिर्फ कम पढ़े लिखे होने के कारण, सिर्फ गांव में हाशिए पर रहने के कारण अगर आपको यह महसूस होता है कि हम नहीं कर सकते हैं, तो आपके लिए भी न्यायालय का पूरा का पूरा खर्च, आपका मुकदमा लड़ने के लिए एडवोकेट, सब कुछ विधिक सेवा प्राधिकार से बहुत आसानी से निःशुल्क प्राप्त होता है। करना कुछ नहीं है कि आप एक आवेदन दीजिए और आप अपने ज़िले की कचहरी में वहाँ जाइए, वहाँ डीएलएसए का दफ्तर ढूंढिए और दफ्तर ढूंढ के सेक्रेटरी साहब से मिलकर के आप अपनी बात बताइए। अगर आपको लिखने नहीं आता तो लिखवाएंगे भी। क्या चाहते हैं आप वो समझेंगे, समझवाएंगे और आपकी लड़ाई लड़ेंगे। इस लड़ाई में एक और लड़ाई आ गई है, वो लड़ाई है पैसे की फ्रॉड की। चूँकि यह दुनिया विकसित हुई है तो हम लोग डिजिटलाइजेशन में चले गए हैं, सब कुछ डिजिटल होने जा रहा है और धीरे धीरे डिजिटल हो गया है। बैंकों के लेन देन का सारा काम लगभग डिजिटल है। लगभग सत्तर फीसदी आबादी के पास किसी न किसी रूप में स्मार्टफोन मौजूद है, नहीं तो अस्सी पचासी के फीसदी के पास वो डब्बे वाला नंबर वाला फ़ोन तो मौजूद है ही। बगैर नंबर के अब तो बैंक में खाते भी नहीं खुलते हैं। और उसी नंबर का फ़ायदा उठा करके जो फ्रॉड है वो कैसे फ्रॉड कर लेते हैं, उस फ्रॉड से कैसे बचें, तो Cyber Fraud पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ चर्चा करने के लिए बैंक ऑफ इंडिया के पूर्व जीएम बीके सिंह जी हैं। स्वागत है आपका। नमस्कार। हम ये आपसे जानना चाहेंगे कि अब तक आपके रिजीम में साइबर फ्रॉड के जो मामले आए हैं, किस तरह के मामले आए हैं और कैसे हैंडल किया आप लोगों ने?
आ, सर सबसे पहली बात तो ये है कि साइबर फ्रॉड क्या है।
जी।
साइबर फ्रॉड वैसा चीज़ है जिसमें नेट का यूज़ होता है।
जी।
तो सबसे उपलब्ध साधन में हमारे पास मोबाइल है और मोबाइल से हम सारा काम करते हैं और हमारा बहुत सारा समय मोबाइल पे जाता है, जिसका नतीजा वो लोग उठाते हैं जिसको फ्रॉड करना है।
जी। हम्म। जी। जी।
और आजकल बहुत ही कॉमन हो गया है फ्रॉड का नेचर कि आपके मोबाइल पे कोई कॉल आएगा और आपको बताया जाएगा कि आप पार्ट टाइम नौकरी करना चाहते हैं, आपको घर बैठे पच्चीस हज़ार रुपया मिलेगा, तीस हज़ार रुपया मिलेगा, करना कुछ नहीं है, दो चार दस कॉल करना है और दो चार लोगों से संवाद करना है।
हाँ। जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
सर इसमें क्या है कि जब तक आप संयम नहीं रखेंगे अपना, आप ईमानदारी नहीं रखेंगे, आज की दुनिया में आपका विवेक ही आपको इस फ्रॉड से बचा सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
बचने के उपाय हैं, लेकिन बाद में पछताने से अच्छा है कि आप खुद सतर्क रहें।
जी। ठीक है।
जैसे ही इस तरह के कॉल्स आपको आते हैं, आप बिल्कुल उनसे कहें कि नहीं, हमको पार्ट टाइम जॉब नहीं करना है, हमको आपके यहाँ नौकरी नहीं करनी है।
हम्म। हम्म।
जब तक अगर आप लोभ रखेंगे तो इस तरह का फ्रॉड होता जाएगा।
जी। हम्म।
और ये फ्रॉड अभी इतना ज़्यादा हो गया है कि अगर आप संख्या में बोलें तो 10-15 लाख का फ्रॉड, नंबर ऑफ केसेस का फ्रॉड हर महीने हो रहा है।
हम्म। अच्छा।
और नतीजा इसका है कि लोग का करोड़ों रुपए जिसमें इन्वॉल्व है, सिर्फ लोभ के चक्कर में।
हाँ हाँ। जी।
वो बताएगा, वो आप बोलेंगे कि हमको नौकरी करनी है, वो बोलेगा ठीक है ये एक लिंक दे रहे हैं जिसको आप भर के दीजिए, उससे वो आपका डाटा लेगा, फिर आपको ओटीपी देगा, बोलेगा ये ओटीपी आप हमसे शेयर करिए और जो भी पैसा आपके अकाउंट में है वो पैसा निकल जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप अपना बचाव अपने संयम से, अपने मस्तिष्क से, आप अपने सोच से कर सकते हैं सर।
हम्म। हम इसमें ये कह रहे हैं कि इसके अलावे बैंक में जो फ्रॉड के केसेस आपने हैंडल किए हैं उसमें किस तरह के केसेस हैं जो प्रॉम्प्ट था और उसने सूचना दी तो कैसे उसको आपने मदद की, पैसे लौटवाए, इस तरह के कुछ केसेस के बारे में बात करें।
जी। बहुत बिल्कुल सर, क्या है कि जैसे ही फ्रॉड की रिपोर्टिंग होती है हम उनकी एंट्री को चेक करते हैं और चेक करने में अगर ये लगता है कि ये पैसे की निकासी हुई है, जैसे एटीएम से आपने पैसा निकाला और पैसा नहीं निकला, आपका खाता डेबिट हो गया, इमीडिएट आप ब्रांच को रिपोर्ट करते हैं तो रिपोर्ट करने के बाद हम उसको अपने सिस्टम पे जा कर के उसको ब्लॉक करते हैं।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। जी।
और ब्लॉक करते हैं और उम्मीद ये रहती है उसमें कि 24 घंटे के अंदर वो पैसा आपके अकाउंट में आ जाए।
ओके।
जेन्युइनली अगर आप रिपोर्ट करेंगे, अगर आप रिपोर्ट नहीं करेंगे और पैसा फंसा हुआ है तो थोड़ी दिक्कत होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो आपको यही एडवाइस किया जाता है कि जब कभी ऐसा घटना हो आप इमीडिएट जो नियरेस्ट है, ऐसा नहीं कि अगर आपका अकाउंट कहीं दूर का भी है और आप अगर रांची से निकाल रहे हैं तो नियरेस्ट जो ब्रांच है आप उसको भी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं।
हम्म हम्म।
वहाँ
ब्रांच वही होना चाहिए जिस बैंक में आपका खाता है, बैंक वही होना चाहिए।
बैंक, जैसे सपोज सर अगर बैंक ऑफ इंडिया का कोई खाता गुमला का है और आप पैसा निकाल रहे हैं रांची में, अगर यहाँ से अगर फ्रॉड ये हो गया आपके मतलब पैसा नहीं निकला एटीएम से, तो आप अगर हमको रिपोर्ट करेंगे, हम आपके अकाउंट में जा कर के उस एंट्री को हम रिवर्सल डाल देंगे।
हाँ। हम्म। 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 नहीं, वो स्टेट बैंक को रिपोर्ट नहीं ना करेगा, पंजाब particular bank of India को।
नहीं, हाँ, पर्टिकुलर हमारे ही, हाँ, जो बैंक है सर उसी बैंक को आप रिपोर्ट करेंगे।
हम्म हम्म। बैंक को रिपोर्ट करने के लिए उसको बैंक जाना पड़ेगा या मोबाइल से भी कह सकते हैं कि भाई देखिए हमारे साथ ऐसा है, व्हाट्सएप मैसेज भेज के कर सकते हैं या मेल भेज के कर सकते हैं। अगर वो कर सकने की स्थिति में है, वो इंटरनेट ये करते हैं, बैंकिंग करते हैं तब।
सर अमूमन ऐसा होता है कि जैसे आप बोलेंगे बैंक में चूँकि काम इतना ज़्यादा रहता है कि नॉर्मली हम रिस्पॉन्ड नहीं कर पाते हैं, लेकिन करेंगे अगर हमारे पास टाइम है तो हम बिल्कुल रिस्पॉन्ड करेंगे, लेकिन प्रेफर करते हैं कि हम आप खुद हमारे पास आए।
हम्म। बिल्कुल। हाँ, नहीं तो बेहतर है कि कस्टमर जाए आप, हम्म, कस्टमर जाए, कस्टमर लिख करके दे और उसी समय वो लोग कार्रवाई शुरू कर देंगे।
जी सर। जी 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 बिल्कुल।
जिस तरह के केसेस Cyber Fraud में हो रहे हैं उसमें आप या आपकी बैंक लगभग कितने मामलों में पैसा रोकने और पैसा दिलाने में कामयाब रही है, प्रॉम्प्ट सूचना मिलने पर या थोड़ी देर से भी सूचना मिलने पर?
सर हम लोग लगभग कोशिश होती है एट्टी परसेंट एट्टी परसेंट लोगों का पैसा वापस हो जाता है।
हम्म।
ट्वेंटी परसेंट में क्या है कि आप डिले किए हैं, पैसा मूव हो गया उस अकाउंट से उस अकाउंट चला गया, तो उसमें दिक्कत होती है उसको रिकवर करने में।
हम्म। हम्म।
लेकिन जैसे ही आपके साथ ये घटना होती है आप इमीडिएट आकर के इन्फॉर्म करिए तो आपका पूरा हेल्प होता है उसमें।
हम्म। देखिए, एक तो ये है कि हम बैंक से अपने टेलीफोन को जोड़े नहीं तो हमारा खाता नहीं चलेगा।
जी।
तो एक रास्ता ये था कि बैंक को हम नंबर ही नहीं दें, या बैंक का जो नंबर है उस नंबर के अलावा अगर हमारे दो सिम का मोबाइल है तो दूसरे सिम का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, वो बैंक के लिए छोड़ दें। यह एक रास्ता हो सकता है, ज़रूर नहीं है कि यह रास्ता कामयाब हो ही, लेकिन हमको ऐसा लगता है।
बिल्कुल सही कहा आपने। नहीं नहीं नहीं, आप सही कह रहे हैं कि आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर दो सिम है वैसे अकाउंट से उसको जोड़े जिसमें आपका पैसा कम रहता हो, क्योंकि डिजिटल ट्रांजैक्शन में एक बटन का खेला है, अगर इधर से उधर हो गया तो आपका पैसा निकल सकता है।
जी। हम्म। हम्म हम्म
तो कोशिश यही करना चाहिए कि जिस सिम में आपका कम पैसा हो, जिस अकाउंट में, उसमें वो अकाउंट नंबर डालिए और उसी से ट्रांजैक्शन करिए, क्योंकि दूसरे पे परेशान होने से ज़्यादा अच्छा है कि अपना रक्षा आप खुद करिए, समझदारी से कीजिए।
हम्म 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 हम्म। आ, आम तौर पर चार पांच तरह के मैसेज आते हैं या फ़ोन पर बात होती है। आपका बिजली का बिल जो है, बिजली कटने वाला है, बिल आपका बकाया है, आपका पानी कटने वाला है, पानी का बिल बकाया है, तो बताइए हम तुरंत भर देते हैं। आपके खा आपका सिम जो है, ये क्या नाम है, सिम या एटीएम एटीएम जो है आपका ब्लॉक होने वाला है, इसलिए आप हमको बताइए।
अकाउंट ब्लॉक
बैंक इस तरह के मामलों में टेलीफोन पर मैसेज देती है क्या?
बिल्कुल नहीं देती है सर।
हाँ।
आप इस बात
बैंक अपना मैसेज, अपने वर्किंग या सिस्टम का मैसेज कैसे देती लेती है कस्टमर के साथ?
हाँ, हम लोग व्हाट्सएप मैसेज करते हैं जिसमें कभी भी आपसे ओटीपी नहीं पूछते, आपका बैलेंस नहीं पूछते, सिर्फ ये बता सकते हैं कि साहब आपका अकाउंट ऑपरेटिव नहीं है, आपका अकाउंट अमुक तारीख तक डॉर्मेंट हो जाएगा, आप कृपया ब्रांच में आकर के बात करें ताकि आपके अकाउंट को एक्टिव रखा जा सके।
जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरह का जो आपने कहा, बहुत अच्छा एग्जाम्पल अभी आपने दिया बिजली बिल का, ये अभी बहुत चल रहा है।
हम्म। हम्म।
उसमें होगा कि इमीडिएट आप पैसा दीजिए, नहीं तो साढ़े आठ बजे रात में आपका बिजली बंद हो जाएगा।
हाँ। हम्म।
ऐसी बात पर कभी ध्यान मत दीजिए और जब इस तरह का मैसेज आपको मिले तो आप बिल्कुल उसके कंसर्न ऑफिस में जाएं और वहाँ जा कर के बात करें।
हम्म। हाँ।
बीच में कोई भी बिचौलिया का नंबर डाला हुआ है, आप उस पर कभी बात मत करिए, नहीं तो आपका पैसा फ्रॉड हो जाएगा वहाँ से।
हम्म। हम्म। हाँ, एक और नया चलन चल पड़ा है, वो है कि इष्ट मित्रों का या किसी ब्यूरोक्रेट का या किसी टेक्नोक्रेट का, जिसके बारे में पता है कि उसका आपसे रिलेशन हो सकता है, उस तरह का नाम लेकर कि हम बहुत कष्ट में है, कुछ पैसा हमको भेज दो। इस तरह के मैसेज जब आते हैं तो जो कंज्यूमर है, कस्टमर है, कस्टमर को कैसे वो पता चलेगा कि वो आदमी हमारे साथ फ्रॉड ही कर रहा है? इसलिए कि बहुत सारे फेक न्यूज आते हैं, फेक पोस्ट आते हैं, जिसको आम आदमी क्या पढ़े लिखे और समझदार आदमी के लिए भी एनालाइज करना बहुत मुश्किल है। अब उसका पता करिए कहाँ से ओरिजिन है, कौन भेजा है, काहे के लिए भेजा है, वो संभव नहीं है। तुरंत उस पर आदमी एक्ट करता है। एक तो पोस्ट को बगैर जाने समझे भेज देता है, दूसरे को फॉरवर्ड कर देता है, उस फॉरवर्ड करने का भी नुकसान हो सकता है।
बिल्कुल।
नहीं, तो उस तरह के मामलों में जो फ़ोन रखते हैं उनको क्या करना चाहिए?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि आज की दुनिया में इस तरह का क्लोन करके वॉइस, इवन then कि आपके बच्चे का आवाज़ कॉपी करके एआई के मदद से वो आपके बच्चे का आवाज़ करके आपको फ़ोन करेगा कि भाई आपका बच्चा यहाँ पे था, वो गिर गया है, हॉस्पिटलाइज है, आप मेरे खाते में इतना पैसा डालिए ताकि उसका इलाज हो सके।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसी परिस्थिति में आप अपने आप पे संयम रखिए और आप दूसरे सोर्स से भी पता करने की कोशिश करें कि सच्चाई क्या है, क्योंकि इस तरह का फ्रॉड अभी बहुत ज़्यादा हो रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
आपका बच्चा एग्जामिनेशन देने गया है और आपको उसी पर 10 मिनट आधे घंटे के बाद आपको कॉल मिलता है कि आप एक्सीडेंट हो गया या बच्चा आपका कुछ क्रिमिनल के साथ में इन्वॉल्व है और वो सेक्स रैकेट में फंसा हुआ है, उसको अभी हमको पुलिस में रिमांड करना है और अगर आप हमको इतना पैसा दे देते हैं तो हम उसको छोड़ सकते हैं।
हम्म। हम्म। एक्सीडेंट हो गया। हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आप बिल्कुल भी उस बात पे, चूँकि ये बात में सच्चाई नहीं है तो आप घबराइए बिल्कुल नहीं, आप एकदम हिम्मत से काम लीजिए।
हम्म
आप कहिए कि ठीक है हम आ रहे हैं, तो वो आपको बार बार फोर्स करेगा, आने की ज़रूरत नहीं है, आप फंड ट्रांसफ़र कीजिए।
हम्म हम्म
आप उनको बताइए कि भाई हम अपने मोबाइल से पेटीएम ये सब यूज़ नहीं करते हैं।
हम्म
आप हमेशा उसको अवॉइड करिए, कभी भी उसके चक्कर में मत आइए, क्योंकि अगर अगर एक्सीडेंट होना था तो तो हो गया है, उसके हैपनिंग्स को तो आप रोक नहीं सकते हैं, लेकिन 10 मिनट अगर आप रुक करके दूसरे सोर्स से पता करेंगे तो बिल्कुल आपका पैसा बचा रह जाएगा और आपको कोई तकलीफ नहीं होगी।
हम्म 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 हम्म
इसलिए घबराने के बजाय विवेक से काम लीजिए।
हम्म हम्म आ, एक जो बड़ी समस्या है वो समस्या ये है कि सेक्सटॉर्शन आजकल नया एक सिस्टम शुरू हुआ है जिसमें कि व्हाट्सएप कॉल आया जैसे ही कॉल आपने शुरू किया कुछ देर के बाद आवाज़ आई कि पैसा दो नहीं तो तुमको हम जो है ये कर देंगे वो कर देंगे।
जी जी जी।
इस तरह के मामलों में कैसे परहेज करें?
बिल
पहला तो ये है कि अननोन नंबर से बहुत सारे कॉल आते हैं जिसको अवॉइड करना मुश्किल है। अवॉइड करना इस, इसलिए मुश्किल है कि मेरा बेटा है मेरा भाई है मेरी पत्नी है मेरी बहू है या कोई कहीं गया हुआ है और उसके साथ कुछ मिसहैपनिंग हो गई है तो कोई दूसरे का फ़ोन नंबर लेकर के फ़ोन कर रही है और हम नहीं फ़ोन उठा रहे हैं हैंडल नहीं कर रहे हैं फ़ोन को तो उस समय वो मुश्किल में पड़ सकती है।
कोई पहचान के हैं, हाँ।
इसलिए भी होता है कोई नाते रिश्तेदार कोई मित्र हमारा ऐसा है जि, जिससे हमारा बहुत अच्छा ताल्लुकात रहा है वो किसी मुसीबत में है तो वो फ़ोन कर रहे हैं। हम फ़ोन नहीं उठाएँ तब भी फंसे उठाए तब भी फंसे। तो इन सब चीज़ों से कैसे बचे? अगर हम उठाते हैं कोई अननोन कॉल तो एक तो कुछ कॉल में आता है स्पैम जिसको कि वो लाल वो चिन्ह आ जाता है तो उसको उसको आमतौर पर लोग नहीं हैंडल करता है छोड़ देता है ठीक है भाई।
लाल रंग का, हाँ बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
तो कैसे फ़ोन का वो करें? क्योंकि फ़ोन के बगैर तो काम चलेगा नहीं डिजिटल दुनिया में।
देखिए उस चलेगा नहीं, एकदम बिल्कुल सही बोले।
और अभी आपने बताया एआई आने वाले दिनों में एआई का क्या करेगा?
क्या करेगा उसका कोई नहीं जानता।
खुदा खुदा जाने है ना?
अच्छा बिल्कुल सही। लेकिन देखिए ऐसे कॉल में जब व्हाट्सएप कॉल आता है ना, अगर वो क्या करेगा, एक क्लिक में आपका फ़ोटो ले लेगा और उस फ़ोटो को मॉर्फ करके उसके नेकेड किसी लड़की के साथ उसको इंगेज करेगा और फिर आपको बार बार कॉल करेगा वो कि आपके चलते वो लड़की सुसाइड कर ली है, हम पुलिस थाने से बोल रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म
उसमें आपको फिर कॉल आएगा कि कोई थाना में बैठा हुआ एक आदमी है पुलिस के भेष में, वो आपको फ़ोन कर रहा है।
हम्म हाँ हाँ हम्म हम्म
आप बिल्कुल मत घबराइए और इमीडिएट इसकी सूचना पुलिस को दीजिए।
ओके।
और घबराने जैसे कोई बात ही नहीं, चूँकि आपने गलत नहीं किया है इसलिए आप गलत हो नहीं हैं और इसलिए आप बिल्कुल मत घबराइए, आप स्टैंड लीजिए और पुलिस को इन्फॉर्मेशन करिए।
हम्म। स्टैंड लीजिए। हम्म हम्म हम्म
वो आदमी दो दिन चार दिन आपको फ़ोन करके छोड़ देगा, क्योंकि वो आदमी तो जेन्युइन है नहीं जो आपके पीछे पड़ेगा वो।
हम्म हम्म
तो आपको हमेशा अपने धैर्य का ये करना पड़ेगा कि हमने गलती नहीं की है इसलिए हम उसके कॉल को नहीं अटेंड करेंगे।
हम्म हम्म
और कोशिश करिए, जैसे अभी आपका व्हाट्सएप कॉल आएगा हमेशा लड़की के नाम से आएगा, कभी दिन में कभी रात को कभी भी आएगा, तो कोशिश करिए उसको नहीं उठाने का।
हम्म एंटरटेन ही नहीं करें।
हाँ जी, अगर अटेंड कर भी लिया गया है कोई बात नहीं, आप इमीडिएट फ़ोन बंद करिए और अगर वहाँ से कॉल आता है, किसी तरह का थ्रेट आता है आपको, तो इसकी सूचना आप पुलिस को तुरंत दें और घबराने की कोई बात नहीं है, पुलिस आपकी बिल्कुल मदद करेगी।
हम्म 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 हम्म।
व्हाट्सएप कॉल एक ऐसा कॉल है जिसमें कि आमतौर पर जो परिचित हैं, जिनका नंबर हमारे पास सेव है, उनके साथ आदमी का बात, की बातचीत होती है।
बातचीत होती है, सही है।
लेकिन जब अननोन है, बिना ये नाम के साथ आ रहा है, उसको हैंडल करने के पहले क्या करना चाहिए, खास करके व्हाट्सएप कॉल में?
नहीं, अगर कॉल, हाँ, व्हाट्सएप कॉल में आप गड़बड़ ये बिल्कुल फोटो आपका वहीं से क्लिक होके आपका लेगा, तो आप कोशिश करिए कि उसको अवॉइड करें पहले।
जो ये सामान्य कॉल है, क्या कि गड़बड़ वही हो, सेक्सटॉर्शन में गड़बड़ी वही होती है। जी। हम्म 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 हम्म
अगर नहीं कर सकते हैं, जैसे ही आप देखें द मूवमेंट आपको फील होता है कि नहीं ये गलत हो गया है, आप फ़ोन को बंद कर दीजिए।
हम्म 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 हम्म
और उसके बाद अगर उधर से कॉल आता है तो आप इसकी सूचना पुलिस को बताइए कि इस नंबर से ये कॉल आया था, मेरा फ़ोटो ले लिया है और इस तरह की बात हो सकती है, पुलिस उसको इंक्वायरी करके आपकी मदद करेगा।
हम्म हम्म हाँ हाँ हम्म। नंबर ब्लॉक कर दें क्या? जैसे इस तरह के मामलों में संदेह होता है तो नंबर ब्लॉक कर दें क्या, बेहतर है क्या?
सर हाँ हाँ सर, नंबर आप ब्लॉक कर दीजिएगा,
क्या कि बार बार जो है, बार बार अगर वो करता रहेगा तो आदमी चार बार पांच बार के बाद उठा लेता है कि भाई हो सकता है कोई इमरजेंसी में हो।
ये इमरजेंसी हो, सही है, उसको नंबर आप ब्लॉक कर दीजिए।
हम्म हम्म
लेकिन आप अगर वो आदमी आपके पीछे पड़ा है तो फिर दूसरे तीसरे कॉल से करता है, क्योंकि उनके पास सिम और मोबाइल का कोई कमी होता नहीं है।
अच्छा।
वो आपको ट्रैप में लेने का कोशिश कर रहा है, आप अवॉइड करिए, दो चार बार अवॉइड करेंगे तो फिर आपको कॉल नहीं करेगा अमूमन।
हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म,
अगर आप अटेंड कर लिए और गलती से वो फोटो आपका क्लिक हो गया है तो आप घबराए नहीं, आप पुलिस को इसकी सूचना दीजिए, इमीडिएट दीजिए पुलिस को।
हाँ हम्म हम्म हम्म
रात है तो सुबह का इंतजार करके आप उनको दीजिए ताकि वो बात आगे नहीं बढ़े। और ये आप कभी मत घबराइए कि ये फ़ोटो वायरल कर देगा तो हमारा क्या होगा।
हम्म हम्म हम्म
और अगर वायरल करता भी है तो जो आपके कनेक्शन में है, जो मित्र हैं, आप, आप उनको बता दीजिए कि हमारे साथ ऐसा हुआ है, इसलिए ताकि आपको कभी भी डरने की ज़रूरत नहीं है इस चीज़ में।
हम्म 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 हम्म। अभी जो स्टूडेंट्स हैं, खास करके आपको प्लस टू वाले, उससे नीचे भी जिनकी हैसियत है उन्होंने फ़ोन थमा रखा है, इसलिए भी कुछ पढ़ाइयाँ भी वही हो रही है। जब गर्मी की छुट्टी पहले हो गई तो होमवर्क उस पर मिलता है, होमवर्क करके उसमें भेजना है।
हो रही है, हाँ हाँ।
उस तरह के बच्चों के साथ इस तरह के मामले ज़्यादा हो रहे हैं। एक तो ग्रोइंग एज है, सेक्स के प्रति जानकारी, सेक्स के प्रति उत्सुकता, सेक्स के प्रति आकर्षण, ये सारा कुछ है। तो उन लोगों को कैसे बचाए, गार्जियन कैसे बचाए और खुद वो बच्चे कैसे बचें, या स्कूल्स उसमें क्या मदद कर सकता है?
स्कूल में आपको ये देना पड़ेगा कि इस तरह के साइट पे आप नहीं जाइए और इस तरह का कॉल आप,
नहीं, इसका कोई उपाय है कि इस तरह के साइट को ही बंद कर दिया जाए कोई?
सर साइट बहुत बंद हुआ है। अभी आपको रिसेंटली हम बताएं 526 साइट ऐसा है जिसको बंद किया गया है, बावजूद इसके जितना बंद होता है उतना खुल जाता है।
जी। हम्म हम्म।
तो इसमें बच्चों को आप बताइए कि आपके पास चूँकि नेट की दुनिया है और इस नेट के मदद से आप पूरे विश्व में भ्रमण कर लेते हैं, आप गलत चीज़ को कभी क्लिक मत करिए।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
जब हो तो अपने गार्जियन को बताइए कि ऐसे ऐसा हुआ है, ताकि वो एक सही स्टेप लेकर के पुलिस की मदद से आपको बचा सके।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि आप उससे बच नहीं सकते हैं। आज की दुनिया में हर लोगों के पास स्मार्टफ़ोन है और स्मार्टफ़ोन जहाँ भी है वहाँ इस तरह से प्रॉब्लम हो रहा है।
हम्म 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 हम्म। अब थोड़ा सा एआई पर चलते चलाते हम लोग बात कर लें।
जी।
एआई को आना ही है, साइक्लोन की तरह, घोषित साइक्लोन की तरह वो आएगा ही, उसको रोक नहीं सकते।
आएगा ही आएगा, बिल्कुल आएगा।
वो आएगा, आ ही गया है कुछ मामलों में, जैसे हम टाइप करते हैं तब पता चलता है, जैसे कुछ साइट खोजते हैं तब पता चलता है, उसमें हम खोलना कुछ चाहते हैं खुल कुछ जाता है।
हाँ। खुल कर जाता है।
तो वैसी स्थिति में क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
कोशिश करिए कि जब किसी ईमेल को टाइप करते हैं, जब किसी वेबसाइट पे आप जाते हैं तो उसका स्पेलिंग करेक्ट टाइप करिए।
हम्म।
गलत स्पेलिंग होने से वो आपको गलत दिशा में ले जाएगा।
अच्छा, एक सज्जन ये बता रहे थे एच टी टी पी मस्ट है कि एच टी टी पी जिस साइट का नहीं है, एच टी टी पी
हाँ, उस साइट को आप मत खोलिए।
हम्म
एकदम सही कहा आपने।
हम्म हम्म
वो आप हमेशा कोशिश करिए कि जो सही साइट है उसी पे आप जाएं।
हम्म हम्म।
गलत साइट पे आप जाएंगे आपको इस तरह से वो घेर
नहीं नहीं, उसमें देखिए, उसमें होता क्या है कि स्पेलिंग्स हिंदी या अंग्रेजी, तो उसमें कुछ मिस्टेक्स होते रहते हैं।
स्पेलिंग, हाँ हाँ हाँ। होते हैं अगर।
लिखने में भी एआई जो है कुछ डाल दिया, हमारे जानकारी के बारे कोई लेटर कर दिया तो उसका मायने बदल जाता है।
हाँ हाँ हाँ।
कोई साइट आ गया, हमको लगा हमारा ही साइट आ गया, क्लिक कर दिया।
साइट आ गया और आप क्लिक कर दिया, तो उससे आपको बचने की कोशिश है, थोड़ा जल्दीबाजी नहीं करिए, क्योंकि अभी समय बहुत फास्ट हो गया है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
और जैसा आपने कहा ना कि अगर गलत साइट पे आप चले जाइएगा तो वो आपको ज़्यादा तकलीफ में डाल देगा।
हम्म
इसलिए थोड़ी सी सावधानी आपको अपनी तरफ से बरतना ही पड़ेगा।
हम्म हम्म। इस तरह के मामलों में जो विधिक सेवा प्राधिकार है उनसे क्या मदद मिल सकती है?
जी।
अगर इस तरह कोई मामला है कि बैंक नहीं सुन रहा है, पुलिस नहीं सुन रही है, आमतौर पर पुलिस जो है सनहा दर्ज करने से ही परहेज करती है।
आ, जी।
अगर आप माने क्या कहिए प्रभावशाली हैं तब भी वो अवॉइड करेगी आपको कि सनहा दर्ज नहीं करना पड़ेगा, वो नंबर बढ़ जाएगा। क्या भाई हमारा सिम खो गया तो हमारे पास कोई उपाय नहीं है, हमारा टेलीफोन अगर बिना उसे तो मिलेगा नहीं, सिम ही नहीं मिलेगा।
हाँ, आपको करना ही है। हाँ, कि कल को कोई हैपनिंग्स ना हो जाए। जी जी जी।
बैंक का पासबुक खोल खो गया है तो हमारे पास कोई चारा नहीं है, डीएल खो गया है तो हमारे पास कोई चारा नहीं है।
करना चलो
तो उस स्थिति में आधार खो गया, पैन खो गया, तो हम क्या करें, कोई उपाय नहीं है।
अभी
तो उस सिचुएशन में हमको क्या करना चाहिए? और ये क्या ना प्राधिकार डीएलएसए, झालसा, नालसा या इस तरह की संस्थाएं।
देखिए, अब झालसा में तो केस रेफर आता है सर, वो डायरेक्ट तो इन्वॉल्व होता नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म
जैसे आपने पहले कहा कि वो लीगल हेल्प करते हैं आपको, लेकिन अमूमन क्या है कि ऐसे केस में आप ऑनलाइन एफआईआर कीजिए, उसमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म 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 हम्म
आपका जो लोकल थाना है उस थाने के साइट को खोलिए, वहाँ पे बिल्कुल मिलेगा आपको ऑनलाइन एफआईआर।
हम्म, हाँ। हम्म
वहाँ पे आप अपने डिटेल्स को डालिए, अगर वो सब करेक्टली भरते हैं तो सबमिट होके एक नंबर आ जाएगा, तो आपको जाने की भी ज़रूरत नहीं।
हम्म। मूल रूप से वो नंबर ही है जिसको कि आगे का, हाँ, हम्म, और उसका प्रिंट ले लीजिए जो आपका आया है नंबर।
जी हाँ जी हाँ जी, वही आपके सपोर्ट, और उसका प्रिंट ले लीजिए।
हम्म हम्म।
आ, उसमें एक चीज़ और, और हम जानना चाहेंगे कि इस तरह के मामलों में हो जाने के बाद पैसे लौटने की गुंजाइश तमाम सतर्कता के बावजूद कितने समय लग जाते हैं जिसमें पैसे लौट जाए?
सर ऐसे तो बताया गया कि सात दिन में आपका पैसा आएगा, लेकिन पैसा चूंकि वहाँ पे क्या है कि इतने
नहीं, ओटीटीपी ओटीपी तो हमने दिया, ले लिया हमसे, ओटीपी तो हमने दिया, ठीक है वो लिया, लेकिन दिया तो हमने ना।
वो अगर गलती, हाँ हाँ ले लिया आपसे, हाँ तो वो उस केस हाँ आपने दिया तो उस केस में पैसे का, हाँ हाँ
हम्म हम्म। और उसमें आमतौर पर मार्केटिंग होती है, पैसे निकालने ज़्यादा मार्केटिंग होती है।
वो ओटीपी जब आपने दिया, आपकी गलती है तो उम्मीद कम रखें कि पैसा आपको मिल पाएगा।
हम्म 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 हम्म।
लेकिन अभी आपने सुना होगा कि मिस कॉल से भी पैसा निकल गया,
हाँ, ये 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 अजब है।
मिस कॉल से पैसा निकल गया। अब बताइए कि मिस कॉल, हाँ उसमें क्या कर रहा है ना, आप देखिएगा कि बच्चा लोग गेमिंग ऐप डाउनलोड करता है और वो डाउनलोड कर करके और अपने पिता और माता के डर से वो फिर उसको डिलीट करता है।
हाँ, ये थोड़ा जानना चाहते हैं मिस कॉल से कैसे पैसा निकला? हाँ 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 हाँ। हम्म। अच्छा।
वर्चुअली क्या करता है, स्क्रीन से डिलीट कर देता है, सिस्टम से वो डिलीट होता नहीं है।
हाँ हाँ। अच्छा।
और उस गेमिंग ऐप से पैरेलल आपका वो ओटीपी चलता रहता है। मिस कॉल गया, ओटीपी आपको आया, चूंकि आपके स्क्रीन पे वो आया नहीं, गेमिंग ऐप से वो आपका ओटीपी ले लिया और पैसा निकल गया।
आया। नहीं समझे हम।
जैसे बच्चा एक इस पे साइट खोल लिया, कुछ दिन खेला, फिर आप लोग देखे उसको मना किए, मना करने के बाद उस साइट को हटा दिया वहाँ से।
साइट खोला, गेम का साइट खोला, हाँ हाँ। हम्म। हाँ।
वो क्या करता है कि सिस्टम में जा कर के पूरा डिलीट नहीं करता है,
नहीं कहता है मोबाइल कहता है, स्क्रीन पर दिखाता है इतना एमबी डिलीट हो गया।
डिलीट हो गया, लेकिन वो अंदर में पैरेलल बैक ऑफिस में वो चलता रहता है उनका गेमिंग का।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा।
वहाँ ओटीपी जो आपको मिस कॉल से जो आता है वो ओटीपी उस पर चला जाता है और वहाँ से वो पैसा निकलता है।
हम्म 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 हम्म। नहीं ओटीपी तो हमने दिया नहीं ना।
आपने दिया नहीं, इस केस में आपका डिफेंस है कि ओटीपी हमने दिया नहीं, वो ऐसे हो गया, लेकिन इस तरह से फ्रॉड हुआ वो बता रहे नहीं चलता है ना।
हाँ हाँ हाँ। नहीं उसमें तो हमको पता भी नहीं चलेगा हमारे अकाउंट से।
जब पैसा डेबिट हो गया सर तो अब आपको, तब आपको पता लगता है कि इसमें से पैसा निकल गया।
हाँ हम्म। नहीं तब तो बहुत देर हो जाएगी।
हाँ, देर तो होती है। और अभी
कई बार बैंकिंग के सिस्टम ऐसे हैं कि उस सिस्टम में मैसेज आने में बहुत विलंब हो जाता है।
मैसेज तो इमीडिएट अगर डेबिट होता है, हाँ बहुत, हाँ बहुत बहुत ऐसा टाइम है सर्वर के चलते आपको नहीं मिलता है, लेकिन डेबिट हो गया, डेबिट हो गया तो उसका वही प्रोसेस है, वन नाइन थ्री जीरो पे आप कंप्लेन करिए, पुलिस को बताइए, पुलिस उसको प्रोसेस करेगी, कोशिश करेगी डिटेक्ट करने का, लेकिन अमूमन इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, काफ़ी टाइम लग जाता है।
नहीं नहीं, बहुत सारे मामले, बहुत बहुत सारे मामले ऐसे होते हैं जिसमें कि हाँ हाँ हम्म हम्म, टावर नहीं है, सर्वर नहीं है। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हाँ हाँ। हम्म हम्म, हाँ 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 हाँ। कुल मिला के कंक्लूड करते हैं हम, तो कंक्लूड करते हैं तो उसमें Cyber Fraud, एआई, उसके साथ जो नया जुड़ रहा है, आने वाले दिन में रोबोट भी आने वाला है और वो सारा सिस्टम होने वाला है। हम अपने लोगों को जिनके लिए या पब्लिक के लिए मजबूरी है टेलीफोन इस्तेमाल करना, स्मार्टफोन इस्तेमाल करना, उनको दो लाइन बताइए क्या सतर्कता बरतनी चाहिए ताकि इससे बचा जा सके।
जब कभी आपको इस तरह का ओटीपी पूछा जाए, आप कभी ओटीपी शेयर न करें। अपने मोबाइल्स का पासपोर्ट पासवर्ड जो आप रखते हैं, वो थोड़े उसको 10 डिजिट में स्पेशल कैरेक्टर के साथ रखें जो आसानी से कोई कॉपी ना कर सके।
हाँ।
क्योंकि आपका बचाव ही आपका सुरक्षा है और तो कुछ है नहीं, चूँकि सिस्टम आपके हाथ में है, एक मिस्टेक वो करा लेगा और आपसे पैसा निकाल लेगा।
हम्म, हम्म।
तो आप पेशेंस रखें, घबरा के कोई काम नहीं करें और हमेशा प्रेजेंस ऑफ माइंड को ध्यान में रखें कि अब हमको क्या करना है।
जो कंसर्न है उसके साथ तुरंत ताल्लुकात बनाए और कंसर्न के साथ चाहे वो पुलिस हो या बैंक हो उसके साथ मिलकर के बताए।
क्योंकि हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, हाँ हाँ कंसर्न, हाँ कंसर्न ऑफिस से आप इमीडिएट बात करिए, उसमें संकोच मत करिए, जाके अपनी बात बताइए।
हम्म।
तो जितना जल्दी आप रिपोर्ट करेंगे उतना जल्दी प्रोसेस से आपका पैसा वापस आने का बात हो सकता है।
सावधानी हटी दुर्घटना घटी। रेलवे में बहुत पहले से या रोड पर यह लिखा रहता था कि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। सावधानी ही बचाव है, अभी सिंह साहब ने बताया। तो हमारे पास कोई उपाय नहीं है, मोबाइल तो रखना ही है, नहीं तो खाता ही नहीं खुलेगा और खाता खुल गया तो खाता चलेगा नहीं। इसलिए कि आधार के साथ भी लिंक है आपका, पैन के साथ भी लिंक है और आने वाले दिनों में वोटर आईडी के साथ भी लिंक होगा, डीएल के साथ लिंक है। तो जितनी सावधानी बरत सकते हैं बरतिए। अगर कहीं से कुछ ऐसा हो गया मिसहैपनिंग, तो जो कंसर्न डिपार्टमेंट है वो कंसर्न डिपार्टमेंट के अफसर से मिलिए, लिख करके भेजिए या अगर उनका मेल है तो मेल पर भेजिए, लेकिन यह सावधानी आपको बरतनी ही पड़ेगी। kanoonkibaat में आज तो बस इतना ही। अगली बार मिलते हैं तो किसी और मुद्दे पर चर्चा करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जोहार।